Hello everyone and welcome to your own channel Keshav Jha King's LAB. तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग अभी चैप्टर नंबर 10 कर रहे हैं ऑफिशियल लेटर्स का, जिसके अंदर हम लोग ऑलरेडी 3 टाइप के लेटर जो है वो कर चुके हैं। आज हम लोग करने वाले हैं फोर्थ टाइप ऑफ लेटर, जो कि है reply to a letter of complain. यानी कि लास्ट क्लास में, यानी लास्ट वीडियो में हमने जो किया था वो एक कंप्लेन लेटर किया था कि भाई आपने एक ऑर्डर दिया, वो ऑर्डर खराब आ गया, तो आपने ऑफिशियल रिपोर्ट लिखी कि कंप्लेन करो। अब जिसको आपने कंप्लेन किया है उसको आपने टाइम तो दिया ही था, तो वो क्या रिप्लाई करता है आपको कंप्लेन में, ये हमारा इस लेटर का जो है मेन मोटो है। ठीक है, तो चलिए पहले बाकी कर देते हैं, पहले जरा इसके बारे में पढ़ लेते हैं, फिर एक एग्जांपल कर लेंगे। The way a firm business responds to complaints and unhappy customers impact its reputation more than most other thing. यानी कि देखो सीधी सी बात है, कोई आपके पास शिकायत लेकर के आया, आप उस शिकायत को सुनते हो या उसे धुतकार देते हो। आपका वैसे ही कस्टमर अनहैप्पी है, अगर आप उसकी शिकायत सुनते हो तो ये आपकी बिजनेस की रेपुटेशन के लिए अच्छा होगा। आप उसकी बिल्कुल ही अनसुनी कर देते हो तो क्या होगा, रेपुटेशन बेकार होगी। आज की डेट में हम जब बोलते हैं कि अरे सारे नेता जो है वो सिर्फ चुनाव जीतने के लिए ही वादे करते हैं, वो क्यों करते हैं? क्योंकि जब हम कंप्लेन लेकर के जाते हैं, जब अनहैप्पी होकर उनके पास जाते हैं, तो वो उसका कोई सॉल्यूशन नहीं देते हैं। जिस काम का वो सॉल्यूशन देते हैं फिर आप उसके लिए कुछ कहते ही नहीं हो, कहते हो हाँ ये नेता बहुत बढ़िया है। सिंपल हिसाब किताब है, यही किसी भी कंपनी के लिए भी है। Customer service has always been an important part of developing a brand loyalty. यानी कि इसीलिए कस्टमर सर्विस जो है वो एक बहुत बड़ा पार्ट रही है हमेशा से। किसी भी ब्रांड को अगर अपने आप को बहुत ऊंचा उठाना है तो उसको ये बात ध्यान रखनी पड़ेगी कि उसकी कस्टमर सर्विस क्या हो, अच्छी हो। क्या अब देखते हैं कि while responding to a complaint made by customers it is important that you, क्या आपको ध्यान रखना चाहिए? पहली बात, address clearly and specifically the problem and issue brought up by the customer. यानी कस्टमर क्या बोल रहा है पहले आप उस चीज को ध्यान से वापस लेकर के आओ। देन उसके बाद acknowledge and apologise for any error that occur at your end, occurred at your end. यानी आपको ये नहीं बोलना है अरे हमारी तरफ से कोई गलती नहीं है, तुम तुम नहीं ध्यान नहीं दिया होगा, तुम्हारी गलती है, कस्टमर है। हम लोग एक फुल्ली कॉम्पिटेटिव मार्केट में रहते हैं, यहाँ पर कस्टमर क्या है, सोवर्जन है। सोवर्जन यानी कि इसकी प्रभुता है यहाँ पर। यहाँ पर ग्राहक जो है देवता समान होता है, तो आप <coughs> उसकी कंप्लेंट को क्या कहते हैं अनदेखा नहीं कर सकते। आप अपोलोजाइज करोगे। जैसे कि आप किसी भी कस्टमर केयर वाले से कभी बात करते हो तो क्या बोलता है, आपका पहले प्रॉब्लम सुनेगा और सबसे पहली चीज क्या बोलती है, सर आपको होने वाली परेशानी के लिए मुझे खेद है, मुझे इस अनकन्वीनियंस के लिए बुरा लग रहा है, I regret for your inconvenience, I apologise for your inconvenience. तो ये चीजें जो है बहुत जरूरी होती है। Then Explain the customer exactly what you plan to do और may have already done to resolve the problem, यानी कि आपने प्रॉब्लम कैसे आप आगे प्लान कर रहे हो सॉल्व करने का या क्या कर चुके हो, ठीक है। And also that assure the customer that he will never experience such problem in future and propose how you will improve his experience, यानी कि आप कैसे उसका ध्यान दोगे, ठीक है। देखो कस्टमर जो है वो ग्राहक जब अपना पैसा लगाता है कहीं पर और पैसे की वजह से वो सेटिस्फाइड ना हो तो वो वैसे ही बहुत गुस्से में होता है। इसीलिए customer do not accept vague responses to their complaints, यानी फालतू की बातें वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे। You may even lose clients और customers if they feel that their complaint are being brushed off, यानी अगर ऐसा लगेगा उन्हें कि अरे यार ये सिर्फ बात टाल रहे हैं, ये काम करने वाले नहीं है, तो आप अपने क्लाइंट्स या कस्टमर्स खो सकते हो। Therefore it is of extreme importance that you are very specific and clear while reading to letters of complaint, यानी कि जब भी आप कंप्लेन लेटर पढ़ रहे हैं तो आपका ध्यान जो है वो वहां पर रहे, ये बहुत जरूरी होता है, ठीक है। तो ये हमने पढ़ लिया। चलिए फटाफट एक लेटर लिख करके देख लेते हैं। मैंने आप लोगों को पहले बताया कि मुझे इसकी शॉर्टकट की नहीं आती है, please apologise me for this. Question की बात करते हैं। मान लो कि हमने करते हैं you are manager of SP sports product, you received a letter from Mister Jagat, coach of ABC club, about the bad quality of product deliver delivered to him. Write a reply to his complaint. Simple question दे रहा हूं मैं, ज्यादा लंबा चौड़ा नहीं कर रहा हूं। मैंने एड्रेस इसके अंदर नहीं डाला है, कुछ नहीं डाला है, सिंपल सी बात की है, नॉर्मल सा, ठीक है ना। चलिए तो करते हैं इसका जरा सॉल्यूशन लिखते हैं। अब क्योंकि इसके अंदर मैंने कोई एड्रेस नहीं लिया है तो एज यूजुअल हम क्या करेंगे, सबसे पहले examination hall. क्योंकि मैं दिल्ली में हूँ तो मैं न्यू दिल्ली लिख रहा हूँ, आपकी मर्जी, आप जिस स्टेट, नहीं मर्जी क्या है, जिस स्टेट में हो गए आप वो स्टेट लिखना, ठीक है। फिर ऑफकोर्स डेट आता है, आज डेट हमारी ट्वेंटी है तो हम लिखते हैं twenty September twenty twenty one. And then हमारा विजिटर्स एड्रेस आता है, तो मिस्टर जगत कोच एबीसी क्लब, मान लो न्यू दिल्ली में ही है, मान लिया मैंने कि ये न्यू दिल्ली में ही है, ठीक है। पिन कोड तो मैं तब तक नहीं डालूँगा जब तक क्या होगा मेरे को कंफर्म नहीं होगा। उसके बाद डियर सर, ठीक, then subject reply to the complaint. अब जैसा कि हम लोगों ने पहले भी कहा हुआ है कि अब हम जो फॉर्मेट करेंगे तीन पैराग्राफ के लिए, वही दो से तीन लाइन, छह से आठ लाइन, दो से तीन लाइन, ये हमारा फॉर्मेट चलेगा, ठीक है, तीन पैराग्राफ के लिए। तो पहले क्या लिखेंगे, this is in the reference of your complaint letter dated fourteenth September twenty twenty one about the delivery of bad quality product at your club. सबसे पहले मैंने क्या कहा, उन्होंने यही बोला था कि आप जो पहले कंप्लेन के अंदर ये बताओ कि भाई किस चीज के बारे में, तो यानी कि आपको सबसे पहले रेफरेंस देना है कि आपका किस तारीख को लेटर आया हुआ था और आप किस चीज के बारे में उन, उन्होंने कंप्लेन की थी और आप किस चीज के बारे में लिख रहे हो। अब यहां पर हमारा सेकंड पैराग्राफ होगा, first and foremost I sincerely apologize for the inconvenience you had to face due to the due to the delivery of bad quality product. उसके बाद मैं बोल देता हूँ कि सबसे पहली बात तो मैं सिंसियरली अपोलोजाइज करता हूँ कि भाई सीधी बात है कि भैया आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी, इसके लिए मैं माफ़ी माँगता हूँ, ठीक है। उसके बाद अब ये प्रॉब्लम के लिए मैं क्या करूँगा, मैं क्या करूँगा या क्या करूँगा या क्या स्टेप ले चुका हूँ। I looked personally into the matter and it was the mistake of middle man, यानी जो मिडिल मैन है उसका वो घपलाबाजी कर रहा था। And I have took all the necessary steps to sorry to resolve this problem. ठीक है, यहाँ तक मैंने बोला कि भाई मिडिल मैन जो था उसकी वजह से गड़बड़ हो रही थी तो मैं आपको कर रहा हूँ इसके लिए। We have been in business for a very long time and therefore and therefore I feel terrible for this incident, incident, for this incident. For make things good, we would supply you the whole sorry, supply you the whole order again without any cost. कि भैया अब ऐसा है कि मैं पूरा का पूरा ही आपको क्या करूँगा, सामान करूँगा। And we will collect all the unused material या unused material material from you. ठीक है, ये तो मैंने ये बोल दिया कि अच्छा चलो ठीक है, ऐसा है कि आपको कोई कॉस्ट नहीं देनी पड़ेगी, हम पूरा का पूरा आपको क्या करें, सप्लाई कर देंगे विदाउट एनी कॉस्ट। और जो भी अनयूज्ड मटेरियल आपका है, क्योंकि आपको बैड क्वालिटी के बारे में कैसे पता चला होगा, जब आपने यूज किया होगा, तो जो भी अनयूज्ड मटेरियल आपका है वो हम क्या करेंगे, ले लेंगे, कोई ऐसी इशू की बात नहीं है। टू शो, सॉरी शो नहीं, to make everything good between us, we will give you, we will, अरे यार यू लिखना है, give you 20% of your bill amount, we, we will refund you, we will give you हटा दो, we will refund you 20% of your bill amount in cash. I make, I promise you that you don't, yeah, you do not have to suffer any of this event ever in future.
looking forward to hear from you. ठीक है। अच्छा, मैंने एक चीज इसके अंदर ये नहीं डाली, मैंने जब ये कहा था कि हम लोग पूरा सप्लाई आपको कर देंगे तो मैंने डेट नहीं डाली, या मैं ऐसे यहाँ पर लिख सकता था supply the whole order again without any cost within a week. यहाँ पर मैं ऐसे विद इन अ वीक डाल सकता हूँ कि एक वीक के अंदर ही हम पूरा का पूरा सामान जो है दोबारा से पहुंचा देंगे, इस तरीके से मैं लिख सकता हूँ। फिर thank you yours sincerely A B C manager A B sorry sports था ना, स्पोर्ट्स शॉप है या क्लब क्या लिखा था, मैं तो खुद ही भूल जाता हूँ यार एड्रेस, एक मिनट पढ़ लूँ ज़रा। SP sports product, A B लिख रहा हूँ, ए बी लिख रहा हूँ, एसपी स्पोर्ट्स शॉप कह लो, क्लब कह लो, कुछ भी, ठीक है। और ये हमारा लेटर जो है कंप्लीट हो जाएगा, ठीक। तो आई होप आपको समझ आ गया। देखो कोई ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, सिर्फ आपको क्या करना है, पहले पैराग्राफ में हमने प्रॉब्लम बता दी, दूसरे पैराग्राफ में हमने अपॉलोजी मांग ली, आपने क्या क्या स्टेप लिए वो बता दिया, और आप उनके लिए और क्या स्टेप ले रहे हो वो बता दिया आपने, और साथ ही साथ आपने क्या किया कि और उसने क्या, और एक सिंपल सी बात, तुम रियल में तो कुछ लिख नहीं रहे हो, ये जो तुम ट्वेंटी परसेंट दे रहे हो रियल में तो नहीं दे रहे हो ना अपनी जेब से, तुम अभी एक्चुअली कर तो नहीं रहे हो। लेटर है, लेटर को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए हो जाओ जितने जेनरस हो सकते हो, जितना दिल खोल करके किसी के लिए कर सकते हो करो, लिखना ही तो है तो कर दो, ठीक है। तो बाकी आज की वीडियो को यहीं पर रैप अप करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अगर आपको लगता है आपके फ्रेंड्स को भी देखना चाहिए तो प्लीज़ इसे शेयर करें। और भाई मेरे, मैं बार बार कह रहा हूँ, ये सब्सक्राइब का बटन तुम्हें लाल क्यों दिख रहा है, इसे लाल मत करो, रहने दो, इसको तुम क्या कर दो पता है आपको, इसे ग्रे में चेंज कर दो। सब्सक्राइब करो मेरा चैनल ताकि मैं इसी तरह की वीडियोस है और लाता रहूँ। और प्लीज़ अगर आपको कोई भी कंप्लेन है, आपको भी अगर कोई कंप्लेन है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए। अगर मेरे लिए कोई एडवाइस है, कोई सजेशन है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए ताकि मैं इन वीडियोस को और ज़्यादा बेहतर कर सकूँ। बाकी thank you for your time, stay healthy, be safe.